एक वक्त था जब पहलवान सुशील कुमार ने दुनिया भर में भारत का नाम रोशन किया था। उन्होंने कई खिताब अपने नाम किए थे, लेकिन आज जो सुशील लोगों के हीरो हुआ करते थे वही सुशील कुमार कानून के मुलजिम हैं। उन पर हत्या जैसे संगीन आरोप लगे हैं।
दिल्ली के नजफगढ़ का सुल्तान, जिसने एक मध्यम वर्गीय परिवार से निकलकर दुनिया की बुलंदी को छुआ, पहलवानी की दुनिया का चमकता हुआ वो सितारा जिसने तमाम रिकॉर्ड अपने नाम किए। अपनी पहलवानी के दम पर दुनिया को झुकाने वाले सुशील कुमार ने वो हर शोहरत हासिल की जिसे ईश्वर कम लोगों को ही बख्शता है। सुशील कुमार भारत का वो सितारा जो पूरी दुनिया के आसमान पर छा गया और अपनी कामयाबी की रोशनी से दुनिया में भारत का नाम रोशन कर दिया। उन्होंने अपनी काबिलियत के दम पर वो हर चीज हासिल की जिस पर न सिर्फ उनका अधिकार था बल्कि वो उसके लायक भी थे। सुशील कुमार भारत के इकलौते ऐसे पहलवान हैं जिन्होंने 56 साल के बाद रेसलिंग में बीजिंग ओलंपिक में साल 2008 में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इसके बाद साल 2010 में मॉस्को में वर्ल्ड चैंपियनशिप में सुशील कुमार गोल्ड मेडल जीते थे। इससे पहले किसी भी भारतीय पहलवान को ये उपलब्धि हासिल नहीं हुई थी। साल 2003 से लेकर 2014 तक उन्होंने वो हर पदक जीता जिसे जीतना किसी भी रेसलर का सपना होता है। कहते हैं कि सपने उसी के सच होते हैं जो कड़ी मेहनत करता है। अपने करियर में सुशील कुमार ने दुनिया की हर बुलंदी को छुआ। सुशील कुमार का नाम पहलवानी की दुनिया में बड़े ही अदबो अदब के साथ लिया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय करियर में कामयाबियों के चलते सुशील कुमार को सरकार ने कई इनाम दिए, कई स्पॉन्सर भी मिले। नॉर्दर्न रेलवे स्पोर्ट्स एसोसिएशन ने 2013 में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के पद पर नौकरी भी दी। बाद में सुशील कुमार को डेपुटेशन पर दिल्ली सरकार के एजुकेशन डिपार्टमेंट में ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी पर छत्रसाल में लाया गया। लेकिन कहते हैं ना कि स्टार वही है जो अपने स्टारडम को हमेशा संभाल कर रखे, उस पर कभी भी कोई दाग न लगने दे। लेकिन जितनी जल्दी सुशील कुमार ने आसमान की बुलंदियों को छुआ, उतनी ही जल्दी वो आसमान की बुलंदियों से जमीन पर भी गिरे। वो इकलौते हिंदुस्तानी हैं जिन्होंने 2 ओलंपिक मेडल जीते और वर्ल्ड टाइटल भी अपने नाम किया। कॉमनवेल्थ गेम्स में सुशील कुमार ने 3 बार गोल्ड मेडल जीता। उन्हें पद्मश्री और अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया। उन्हें खेल जगत के प्रतिष्ठित राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। उन्हें इनाम के रूप में करोड़ों रुपए भी मिले।
दो तस्वीर आपके सामने है। एक तस्वीर में भारतीय तिरंगे को वो अपने हाथों में लिए जीत की कामयाबी का जश्न मना रहे हैं, जबकि दूसरी तस्वीर में उनका चेहरा तौलिए से ढका हुआ दिखाई दे रहा है। ये तस्वीर गवाह है एक सुपरस्टार के अर्श से फर्श तक पहुंचने की। आरोप है कि सुशील कुमार का बाहरी दिल्ली और पड़ोसी राज्यों हरियाणा और दिल्ली के बॉर्डर्स पर टोल प्लाजा कलेक्शन का बिजनेस था। इसके अलावा उत्तर और उत्तर पूर्वी दिल्ली में एक बड़े भारतीय MFCG brand के आयुर्वेद स्टोर से भी सुशील कुमार जुड़ा हुआ था। इसके साथ ही उनके करीबी रियल एस्टेट, बैड लोन की रिकवरी और प्रॉपर्टी खाली करवाने के बिजनेस में भी थे। रेसलिंग में बड़ा नाम कमाने में असफल रहने वाले पहलवानों को भी कथित रूप से टोल प्लाजा पर जॉब दी जाती थी। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच अब सुशील और उसके करीबी गैंगस्टर नीरज बवाना और उसके दुश्मन कहे जाने वाले भगोड़ा करार काला जेठली के रिश्तों को खंगाल रही है। ये आजकल चर्चा का विषय बना हुआ है। वहीं जूनियर रेसलर सागर धनखड़ हत्याकांड में फंसे सुशील कुमार का वक्त ऐसे बदला कि उनकी सारी की सारी उपलब्धियां धरी की धरी रह गई। सुशील कुमार की एक गलती ने उनके शोहरत के तिलिस्म को तोड़कर रख दिया। लंबे अरसे की मेहनत और कमाई गई इज्जत एक ही झटके में मिट्टी में मिल गई। जो शख्स कल तक दुनिया और देश की नजरों में हीरो था, वो आज के समय में कानून का मुलजिम बन गया। उन पर अपहरण और हत्या जैसे संगीन इल्जाम हैं। कुछ दिनों पहले दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने सुशील कुमार को दिल्ली से गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के वक्त उनके साथ एक और दोस्त भी था। कुछ दिनों के बाद उनके 4 और साथी को गिरफ्तार किया गया। हाल ही में उनका एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें वो अपने साथियों के साथ सागर धनखड़ पर हमला कर रहे हैं। सुशील कुमार के हाथों में डंडा है और वो उससे सागर पर जमकर वार कर रहे हैं। ये वीडियो सुशील कुमार के खिलाफ एक अहम कड़ी साबित हो सकती है। हालांकि फिलहाल दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच मामले की जांच कर रही है और जल्द ही चार्जशीट भी दाखिल करेगी। अब ऐसे में क्राइम ब्रांच के ऊपर है कि वो चार्जशीट में कौन सी धारा को संलग्न करता है। अगर सुशील कुमार पर धारा 302 के तहत चार्जशीट दाखिल की जाती है तो इसका मतलब होगा कि उन पर हत्या का केस चलेगा, और अगर धारा 304 के तहत मामला चलता है तो इसका मतलब होगा कि उन पर गैर इरादतन हत्या का केस चलेगा। ऐसे में दोनों ही सूरत में उनकी मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। Special desk, total news.